Hello guys, this is Mukesh Meg and welcome to Mukesh Meg YouTube channel और आज के जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है How to install fonts in your Photoshop तो किसी भी font के फाइल को Photoshop के अंदर किस तरीकी से install करना है यह आज मैं आपको बसाने वाला हूँ और उसी के साथ-साथ at the ending आपको free bonus एक cinematic font का pack देने वाला हूँ तो वीडियो को मिस मत करिए पूरा start से लेकर end तक देखते रही है So let's get started तो अगर आपको fonts को install करना है तो simply आपको उन सब fonts को select कर देना है यह होगा step number 1 step number 2 है right click करो और यहाँ पर install का option आता है इसके उपर click कर दो simply आपके जितनी भी font है सारे के सारे Photoshop के अंदर add हो जाएंगे बस इतना ही step है अब आपको लग यारी इतना easy कैसा है actual में अगर आप directly install करते हो तो यह Premiere Pro के अंदर Photoshop के अंदर After Effect के अंदर हर जगे यह font add हो चुके है यह था सबसे simple method अगर इस method से नहीं हो रहा है तो इसका और एक solution है जो भी font आपको install करना है उसके उपर double click करो वो font का file open हो जाएगा यहाँ पर install का option दिखा रहा है इसके उपर भी click कर सकते हो ठीक है बट यहाँ पर most important चीज़ है अगर आप यह font उसके अंदर ढूंडते बैट अगे आपको मिलेगा नहीं तो आपको सबसे पहले नाम याद रखना पड़ेगा अब हम यह font को यूज़ करने वाले तो इसका नाम क्या है वोगा तो नाम याद रखने ठीक है उसके बाद में एक नेक्स चीज़ यह भी याद रखने कि अगर आपको Photoshop पहले से open है तो उसको पहले close करना पड़ेगा तब ही वो font उसके अंदर आपको दिखाएगा वरना हो सकता है कि वो उसके अंदर ना दिखाए तो restart करना पड़ेगा Photoshop में वापस से open कर रहा हूँ हम कौन सा font try करने वाले यह वाला सारे के सारे font इंस्टॉल हो चुक है सबसे पहले यहां पर एक में new page ले लेता हूँ अब मुझे font चाहिए Voga सबसे पहले मैं text tool को select कर रहा हूँ यहां से color मैंने कोई भी एक dark choose कर लेना है अब यहां पर आपको directly search box के अंदर font का जो यहां पर list है इसके अंदर तो आपको जल्दी मिलेगा नहीं तो directly यहां पर search कर देना है Voga ठीक है इस तरी कैसी font आ गया अब आप जो भी type करोगे वह उसी font के अंदर होगा अब मुझे type करना है Mukesh Mac मैने type कर लिया अब इसका font और चेंज करना है और जैसे कि मैने आपको start में बताया था कि इस video के अंदर मैं आपको free cinematic font का एक bundle देने वाला हूँ तो अगर आपको वो चाहिए तो उसको हमने हमारे telegram group के उपर upload कर दिया है तो वहां से आप जाके उसको download कर सकते हो और उसी के साथ-साथ हम हमारे telegram group के उपर बहुत सारा free editing data provide करते रहते हैं तो अगर आपने अभी तक हमारे telegram का group join नहीं किया तो आप उसका link description के अंदर है वहां से आप उसको join कर सकते हो आज की इस video के अंदर बस इतना ही मिलते हैं हमारे next video के अंदर तब तक के लिए good bye